हाँ जी, next chapter is work bring solace. इसका मतलब है कि जो काम है वो हमेशा आपको शांति देता है, संतुष्टि देता है, सेटिस्फेक्शन देता है। कभी भी कोई भी आप काम करते हो तो वो बेकार नहीं जाता। It's a chapter written by A P J Abdul Kalam. His full name is Avul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam. 1931 to 2015 तक इनका जो लाइफ स्पैन रहा है। इनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता था एंड प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी ये थे। Was born in humble family, Rameswaram, Tamil Nadu. Doctor Kalam had, ये तमिलनाडु स्टेट से बिलोंग करते थे। डॉक्टर कलाम थे जो इनको बहुत ज़्यादा फेथ था इंडिया की यूथ पे। वो हमेशा कहते थे कि we have many young people of high calibre, हमारे पास यंग पीपल हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा कैलिबर है, उनको अपनी कैलिबर फुली यूज़ करनी चाहिए। At the they need at that they need is a dream to chase and fulfil. We should leave mediocrity behind and always aim for the best. जो मीडियोकर होते हैं, मीडियोकर, मीडियोकर यानी इन बिटवीन है ना, एक तो बिल्कुल beginning, beginners, then mediocre, then जो बेस्ट होते हैं। Always try to be best, he always use to say to the children और to the youth. Beside being a scientist, वो साइंटिस्ट तो थे, जैसे मैंने बताया कि उसे उनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता था। वो एक पोइट भी थे और उनको म्यूज़िक से भी काफ़ी प्यार था। वो अपना ज़्यादा टाइम जब भी फ्री टाइम होता तो वीणा जो एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है उसको प्ले करने में अपना समय बिताते थे। साइंटिस्ट थे जो कि साइंस को ब्रीथ करते थे। देखो कोई भी काम है ना उसके अंदर पूरा अप, उसको पूरी डिवोशन आपको आपकी होनी चाहिए, मतलब फुली आप उसमें इमर्स होने चाहिए। Only then you can achieve your results. अगर आप ऊपर ऊपर से कोई भी काम करोगे तो आपको कभी भी कोई रिजल्ट नहीं मिलेंगे। Means you should live that life, you should breathe, है ना, वो चीज़ को आपको अपने अंदर लेके आना पड़ेगा। डॉक्टर कलाम को रिमार्केबल क्यों कहा जाता है? क्योंकि उनकी जो सिंप्लिसिटी थी, उनकी जो उन चीज़ों के साथ उन्होंने काफ़ी अचीवमेंट्स हासिल की, उन्होंने साइंस की फील्ड में बहुत ज़्यादा ओनर हासिल किया विद सिंप्लिसिटी। डजेंट मीन कि वो जो जो यूथ है फैशन के पीछे भाग रहा है, they are not understanding what they need today, है ना। जो फैशन के पीछे भागना है या जो लोगों को के पीछे लग के कोई काम करना है, that is not right. It was doctor Kalam who as a director of defence research भी थे, development laboratory lined up Prithvi, Agni, Trishul, Akash and Nag. He was conferred numerous award, उनको बहुत सारे अवार्ड्स मिले, पद्म भूषण मिला, भारत रत्न मिला। जो साइंटिस्ट थे वो जैसे बताया मैंने, वो उनके अंदर वो लेबोरेटरी में इसलिए अपना टाइम ज़्यादा बिताते थे। उनकी जो टीम स्पिरिट के साथ काम करना उन्हें ज़्यादा अच्छा लगता था कि टीम में अगर आप काम करोगे, इकट्ठे काम करोगे तो definitely you will achieve something. उनके ड्रीम थे वो बहुत ज़्यादा ऊँचे थे, वो लोगों को भी अच्छी बातें बोलते थे। उनका जो शेड्यूल था काम करने का वो 18 आवर्स था एक दिन का। आप खुद हिसाब लगा लो कि अगर कोई बंदा एटीन आवर्स काम कर रहा है एक दिन में तो वो क्या कुछ अचीव कर सकता है। The thing is कि if you are interested in that work, always do those works in which you are interested. जिस चीज़ में आपका इंटरेस्ट हो वो काम करो। जैसे कि एक दो मूवीज़ भी हैं जिसमें ये बताया गया कि जिसमें आपका इंटरेस्ट है अगर वो काम आप करोगे तो डेफिनेटली उसमें आपका इंटरेस्ट बना रहेगा और आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने एक दिन में कितना, कितने घंटे आपने पढ़ाई कर ली या कोई काम कर लिया। फॉर्मर प्रेसिडेंट थे इंडिया के, was popularly known as missile man. Work bring solace उनका एक वर्क है जो कि राइटिंग है, जो कि बहुत ही अच्छा चैप्टर है, हम पढ़ने जाएँगे। First is Wernher von Braun, the great scientist who made the lethal V two missile and devastated London in World War Second, who was given a top position in rocketry program at NASA. अब चैप्टर के बारे में बता रहे हैं कि उसमें वारुण, वर्नर वॉन ब्राउन है, उसके बारे में बताया कि उन्होंने we to missile बनाई जिसने कि लंदन को ख़त्म कर दिया वर्ल्ड वॉर सेकेंड में। Doctor Kalam was impressed by his humble receptive. Receptive क्या होता है? कोई भी चीज़ को यंगस्टर्स होते हैं ना, उनके माइंड रिसेप्टिव होते हैं, बहुत जल्दी वो चीज़ों को सीख लेते हैं। Encouraging quality. Doctor Kalam has also quoted his remarks about America. Second thing क्या है? Stressed is that total surrender to work. आपको हमेशा अपने आप को फुली सरेंडर करना पड़ेगा वर्क को, जो भी आप काम कर रहे हो उसको सरेंडर कर दो अपने आप को। इमेंस, इमेंस मतलब बहुत ज़्यादा आपको प्लेजर मिलेगा, सेटिस्फेक्शन मिलेगी अगर आप पूरा किसी काम में डूब के काम को करोगे। जनरली प्रोफेशनल पर्सनालिटीज़ होती हैं जो वो परफॉर्म क्या करती हैं, चालीस घंटे एक वीक में काम करती हैं। But when the work is exciting, लेकिन कहते हैं अगर वर्क आपके इंटरेस्ट का है, रिवार्डिंग है, तो आपकी परफॉर्मेशन, परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस कैसे हो जाएगी, विद पैशन आप करोगे तो हंड्रेड आवर्स अ वीक आप कर सकते हो। देखो कहाँ पे चालीस आवर्स हैं, फोर्टी आवर्स हैं अ वीक, और कहाँ अगर आपका उस काम में इंटरेस्ट है तो hundred hours a week you can do, है ना। बिट कीप्स वन, जो कि आपको रिलैक्स भी करता है, एनर्जेटिक भी करता है, फ्रेश भी रखता है। Doctor Kalam describe his personal experience, उन्होंने इसमें अपना चैप्टर में पर्सनल एक्सपीरियंस एक्सप्लेन बताए हैं कैसे उन्होंने badminton, holidays, family relations, friends सबको छोड़ के सिर्फ एक टारगेट बनाया कि मैंने इस चीज़ को अचीव करना है और कैसे उसके पीछे लग गए। So the chapter is totally for you, क्योंकि हमें पता है कि आज के जो बच्चे हैं, है ना, they are not fully giving time to their studies, क्योंकि you know very well कि स्टडीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Without studies you can't do anything. So in next audio I will complete this chapter. Thank you.